Hello friends, welcome to our YouTube channel teaching exam overload. दोस्तों, आज हम सीटेट पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड के अंतर्गत बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक को पढ़ेंगे, जो है कि आरटीई। तो आज का टॉपिक के हमारा नाम क्या है, आरटीई, जिसको हम कहते हैं Right to Education. तो सेशन को शुरू करने से पहले हमारी रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलिए फिर बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो आरटीई क्या है, तो इसका फुल फॉर्म पहले देख लेते हैं। आरटीई को हमेशा लोग क्या समझते हैं, इसका फुल फॉर्म क्या है, Right to Education, लेकिन नहीं, ये इसका शॉर्ट फॉर्म है। इसका फुल फॉर्म क्या है, the right of children to free and compulsory education act 2009। तो जो RTE act 2009 जो कहा जाता है, या फिर उसको कभी-कभी हम रा-, Right to Education act 2009 कह देते हैं, लेकिन उसका फुल फॉर्म क्या है, the right of children to free and compulsory education act 2009। मतलब इसमें बच्चे को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा की बात की गई थी। अगला बिंदु इसमें है कि निःशुल्क और अनिवार्य बाल शिक्षा, मतलब इसी का हिंदी बताया गया है कि अगर प्रश्न हिंदी में आप दे रहे हो पेपर, तो निःशुल्क और अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009। इसमें प्रश्न ये भी बनता है कि आरटीई में कुल अध्याय कितने हैं, कुल चैप्टर कितने हैं, तो कुल चैप्टर कितने हैं, 7 हैं। तो आरटीई में कुल चैप्टर कितने हैं, 7 हैं, तथा कुल आर्टिकल कितने हैं। प्रश्न यही बनेगा, अगर RTE act में कुल आर्टिकल या कुल धाराएं कितनी हैं, तो वह 38 हैं। तो आप ध्यान रखिएगा कि कुल चैप्टर कितने हैं, 7 हैं, कुल आर्टिकल या धाराएँ कितनी हैं, 38 हैं। अब देखते हैं क्या है आरटीई। आरटीई क्या है। 2 दिसंबर 2002 को संविधान में छियासीवां संविधान संशोधन किया गया। तो 2 दिसंबर 2002 को संविधान का छियासीवां संशोधन किया गया। इसके अनुच्छेद इक्कीस ए में, तो आर्टिकल इक्कीस ए के भाग 3 में शिक्षा को मौलिक अधिकार बना दिया गया। तो छियासीवें संविधान संशोधन 2002 से शिक्षा को जो है आर्टिकल इक्कीस ए के तहत मौलिक अधिकार बना दिया गया। इस मूल या मौलिक अधिकार के क्रियान्वयन हेतु वर्ष 2009 में भारत सरकार ने शिक्षा के क्षेत्र में एक युगांतर, युगांतकारी कदम उठाने हेतु निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम पारित किया। तो जो ये मूल अधिकार छियासवें संविधान संशोधन से शिक्षा को बनाया था, मूल अधिकार क्या होता है, जो मतलब जो नागरिकों के लिए बहुत आवश्यक है, मतलब वो उनका निश-, वो हक है, जो, जो मैं कहते हैं कि आपकी वो हक है, तो उसको क्या कहते हैं, मूल सम-, मूल संविधान, मतलब मूल अधिकार क्या होते हैं, मौलिक अधिकार, जो मतलब आपके हक होते हैं, आप उसके लिए आप मांग भी कर सकते हैं कि ये हमारी हक है, इसको हम चाहते हैं तो हमें मिल, मिलकर ही रहेगा। तो जो ये छियासीवें संविधान संशोधन किया गया था, उसका ठीक ढंग से क्रियान्वयन करने के लिए दो हज़ार नौ, नौ में RTE act पारित किया गया था। तो इसको आप ध्यान रखिएगा, यही इंग्लिश में लिखा गया है कि the right of children to free education and compulsory education और right to education act which was passed by Indian parliament 4 अगस्त 2009 को। इसको आप पढ़ लीजिएगा, इंग्लिश में सेम वही बात रखी गई है। अब देखते हैं RTE act जो हुआ था उससे महत्वपूर्ण तारीख। इसमें के पहला क्या है, 2 दिसंबर 2002 को छियासीवां संविधान संशोधन किया गया, जिसमें शिक्षा को मौलिक अधिकार के रूप में आर्टिकल इक्कीस ए में रखा गया। 20 जुलाई 2009 को क्या हुआ, राज्यसभा में विधेयक पारित हुआ। तो 20 जुलाई 2009 क्या हुआ था, राज्यसभा में विधेयक पारित हुआ था। 4 अगस्त 2009 क्या हुआ था, लोकसभा में विधेयक पारित हो गया था। अब विधेयक पारित करने के बाद राष्ट्रपति के हस्ताक्षर जब तक नहीं होते तब तक वह नियम नहीं बनता है। तो 26 अगस्त 2009 को राष्ट्रपति के हस्ताक्षर हुए, तो अब यह अधिनियम बन गया। मैंने आपको बताया है कोई भी, भी विधेयक अधिनियम तब बनता है, नियम तब बनता है जब उस पर राष्ट्रपति के हस्ताक्षर हों। तो इसको फिर से देख लेते हैं। 2 दिसंबर 2002 को छियासीवीं संविधान संशोधन से आर्टिकल इक्कीस ए के तहत शिक्षा को मौलिक अधिकार बनाया गया। 20 जुलाई 2009 को यह राज्यसभा में पारित हुआ। 4 अगस्त 2009 को यह लोकसभा में पारित हुआ तथा 26 अगस्त 2009 को राष्ट्रपति ने इस पर हस्ताक्षर करके इसको नियम बना दिया, अधिनियम बना दिया। 27 अगस्त 2009 को गजट में प्रकाशन हुआ, सॉरी यहाँ गजट नहीं होगा, यहाँ बजट होगा, सॉरी। 27 अगस्त 2009 को बजट में इसका प्रकाशन हुआ था। एक अप्रैल 2010 को, 1 अप्रैल 2010 को, यह बहुत इंपॉर्टेंट तारीख है। तो इसमें इंपॉर्टेंट तारीख क्या क्या है, इसमें आपको 2 दिसंबर 2002 याद करना है, 26 अगस्त 2009 याद करना है तथा ये याद करना है 1 अप्रैल 2010 को। मोस्ट इंपॉर्टेंट इसमें भी तीनों में से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है, 1 अप्रैल 2010 को यह पूरे देश में लागू हुई, जम्मू और कश्मीर को छोड़ के, क्योंकि उस समय जम्मू और कश्मीर को विशेष दर्जा वाला राज्य प्राप्त हुआ था। तो विशेष दर्जा प्राप्त जम्मू कश्मीर को, इसलिए उसको छोड़ के संपूर्ण देश में RTE act लागू किया गया। तो इसमें आपको डेट क्या इंपॉर्टेंट रखनी है, पहली है दो दो, दो दिसंबर 2002 को छियासीवीं संविधान संशोधन से आर्टिकल इक्कीस ए के तहत शिक्षा को मौलिक अधिकार बनाया गया। 26 अगस्त 2009 को राष्ट्रपति ने इस विधेयक को पारित किया और हस्ताक्षर किए अपने और नियम बनाया तथा मोस्ट इंपॉर्टेंट 1 अप्रैल 2010 को यह पूरे देश में लागू हुआ, सिर्फ जम्मू कश्मीर को छोड़कर। अगला है, अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट बिंदु है कि भारत शिक्षा का मौलिक अधिकार घोषित करने वाला विश्व का 135वां देश बन गया। तो भारत जो है वह शिक्षा को मौलिक अधिकार बनाने वाला विश्व का 135वां देश है। यह बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। भारत जो है शिक्षा को मौलिक अधिकार घोषित करने वाला विश्व का 135वां नंबर का देश बन गया। मतलब इससे पहले 134 देश ऐसे हैं जो जो शिक्षा को मौलिक अधिकार बना लिए हैं, ये 135वां देश था। अगला है कि इसका उद्देश्य प्राथमिक शिक्षा के क्षेत्र में सार्वभौमिक समावेशन को बढ़ावा देना तथा माध्यमिक एवं उच्च शिक्षा के क्षेत्र में अध्ययन के नए अवसर सृजित करना है। तो RTE act जो आया उसका उद्देश्य क्या था? तो प्राथमिक शिक्षा के क्षेत्र में सार्वभौमिक समावेशन मतलब समावेशन मतलब विद्यार्थियों के समावेशन को किस प्रकार उनको सम्मिलित किया जाए को बढ़ावा देना है तथा माध्यमिक एवं उच्च शिक्षा के क्षेत्र में अध्ययन के नए, तो माध्यमिक और उच्च शिक्षा में क्या करना है, अध्ययन के नए अवसर हमें सृजन करना है, मतलब किस प्रकार से नए नए तरीके से अध्ययन कराया जा सकता है। इसी के तहत और क्या कहा गया है कि 6 से 14 वर्ष की आयु तक प्रत्येक बच्चे के लिए शिक्षा को मौलिक अधिकार के रूप में अंगीकृत किया गया। तो 6 से 14 वर्ष की आयु के बच्चों के लिए शिक्षा को मौलिक अधिकार के रूप में अंगीकृत किया गया। तथा अगला बिंदु जो था कि यह अधिनियम गुणवत्तापूर्ण औपचारिक शिक्षा को सुनिश्चित करने का अधिकार दिलाता है। तो औपचारिक शिक्षा क्या होती है? जो विशेष नियमों से बंद कर शिक्षा दी जाती है, जैसे कि विद्यालय आदि में। तो यह जो उद्देश्यपूर्ण होती है। तो इसमें क्या था कि यह अधिनियम गुणवत्तापूर्ण औपचारिक शिक्षा को सुनिश्चित करने का अधिकार दिलाता है। अगला बिंदु देख लेते हैं, नोट देख लेते हैं। नोट क्या कह रहा है कि विकलांग बालकों के लिए छः से अठारह आयु वर्ग के लिए, हाँ, तो जो छः से चौदह वर्ष के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा थी, प्रश्न यह बनता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। यह टॉपिक आप देख लीजिएगा, बिंदु बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रश्न यही बनता है कि विकलांगों के लिए निःशुल्क और मुफ्त शिक्षा, निःशुल्क और कंपलसरी, सॉरी, निःशुल्क और कंपलसरी जो शिक्षा है, एजुकेशन है, वह कितने वर्ष से कितने वर्ष के आयु के बच्चों के लिए है विकलांगों के लिए, तो वह छः से अठारह है। सामान्य बच्चों के लिए छः से चौदह वर्ष है, लेकिन विकलांग बालकों के लिए छः से अठारह आयु वर्ग के बालकों के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार है। इसको आप ध्यान रखिएगा। सामान्य बच्चों के लिए छः से चौदह वर्ष तक निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा है, लेकिन विकलांग बालकों के लिए छः से अठारह वर्ष तक। अब अगला बिंदु जो बहुत इंपॉर्टेंट है, चलिए उसको देखते हैं। इससे भी प्रश्न बनते हैं, ये जो है इससे भी प्रश्न बनते हैं। Minimum number of working days and hour. तो क्लास एक से पाँच तक जो प्राइमरी लेवल होता है, शिक्षण कार्य कितने दिन तक होना चाहिए? दो सौ दिन तक। छः से आठ में दो सौ बीस दिन तक होना चाहिए। और हावर देख लेते हैं, हावर क्या है, एक से पाँच के लिए आठ सौ घंटे आपको पढ़ाना है और छः से आठ के लिए एक हज़ार घंटे आपको साल में पढ़ाना है। तो इसको आप ध्यान रखिएगा कि एक से पाँच के जो बच्चे होते हैं, जो उसमें टीचर को कितना पढ़ाना है, दो सौ दिन पढ़ाना है, और छः से आठ के लिए दो सौ बीस दिन आपको पढ़ाना है वर्ष भर में। और घंटे कितने पढ़ाने हैं, एक से पाँच में आठ सौ घंटे एक साल में आपको पढ़ाने हैं और छः से आठ में एक हज़ार घंटे आपको साल भर में पढ़ाने हैं। अगला बिंदु इसमें क्या दिया गया है, एक शिक्षक के लिए पठन पाठन और तैयारी के लिए न्यूनतम साप्ताहिक घंटे पैंतालीस घंटे हैं। तो न्यूनतम साप्ताहिक घंटे आपको पठन पाठन कराने के लिए, मतलब आपको शिक्षण न्यूनतम कितना करना है, एक पैंतालीस साप्ताहिक घंटे आपको करना है, इसको आप ध्यान रखिएगा। अगला नोट दिया गया है कि प्राथमिक स्तर पर प्रतिदिन शिक्षण कार्य चार घंटे और उच्च प्राथमिक स्तर पर साढ़े चार घंटा होगा। तो प्राथमिक स्तर पर क्या है, जो शिक्षण जो आपकी टीचिंग होगी, अगर आप प्राइमरी के या अपर के टीचर बन जाएंगे, सरकारी टीचर, तो न्यूनतम आपको चार घंटे तो पढ़ाना ही है। एक से पाँच के लिए, एक से पाँच के अगर आप बनेंगे तो न्यूनतम आपको चार घंटे पढ़ाना ही है, और अगर छः से आठ के लिए बनेंगे तो आपको साढ़े चार घंटा पढ़ाना है। और वर्ष भर में आपको कितना पढ़ाना है, वर्ष भर में एक से पाँच के लिए आपको दो सौ दिन पढ़ाने हैं तीन सौ पैंसठ में से, छः से आठ के लिए दो सौ बीस दिन पढ़ाने हैं। और अगर आप एक से पाँच के शिक्षक बनेंगे तो आपको आठ सौ घंटे साल भर में पढ़ाने हैं और छः सौ आठ के लिए एक हज़ार घंटे पढ़ाने हैं। तो इन बिंदुओं को आप नोट कर लीजिएगा। अब धारा 25 के अंतर्गत जो दिया गया है छात्र शिक्षक अनुपात, छात्र शिक्षक अनुपात से भी प्रश्न बनता है कि कितने छात्र पर कितने शिक्षक होने चाहिए। तो अगर 60 स्टूडेंट हैं आपके विद्यालय में तो दो टीचर रिक्वायर्ड हैं, क्योंकि प्राइमरी लेवल पे जो है 30 विद्यार्थियों पे एक शिक्षक होना चाहिए। या प्रश्न इससे इससे बनेगा, आप इतना ही पढ़ लेंगे तो आपका काम हो जाएगा।
तीस बच्चों पे एक टीचर नियुक्त होता है प्राइमरी में, और पैंतीस बच्चों में एक टीचर नियुक्त होगा अपर प्राइमरी में। तो एक से पाँच में अगर तीस बच्चे हो गए हैं, प्रत्येक तीस बच्चे पे एक टीचर नियुक्त होना चाहिए, और अपर प्राइमरी लेवल पे प्रत्येक पैंतीस बच्चों पे एक टीचर नियुक्त होना चाहिए। और अगर प्राइमरी लेवल पे दो सौ बच्चे से ज़्यादा हैं, अगर प्राइमरी लेवल पे बच्चे की संख्या जो है कुल मिलाकर एक से पाँच तक के बच्चों की वह दो सौ या अधिक है, दो सौ से, तो चालीस बच्चों पे एक टीचर बनेगा। इसको आप ध्यान रखिएगा, यह बहुत अच्छा है, इंपॉर्टेंट है, वो बहुत ही इंटरेस्टिंग भी है। आरटीई एक्ट जो कहता है कि एक से पाँच में अगर किसी कक्षा में तीस बच्चे हैं तो एक टीचर आपको नियुक्त करना है। अपर प्राइमरी मतलब छः से आठ के लिए अगर पैंतीस बच्चे हैं तो आप पैंतीस बच्चों पे एक टीचर नियुक्त होगा, हर पैंतीस बच्चों पे। लेकिन अगर प्राइमरी लेवल है उसमें कुल संख्या दो सौ विद्यार्थियों से ज़्यादा है तो चालीस बच्चों पे एक शिक्षक नियुक्त होगा। इसको आप ध्यान रखिएगा। अब देख लेते हैं धारा छः, ये धारा भी पूछता है। धारा छः में क्या लिखा गया है, तो धारा में बताया गया घर से विद्यालय की दूरी कितनी होनी चाहिए। धारा में क्या बताया गया है, घर से विद्यालय की दूरी कितनी होगी। और इसमें धारा पच्चीस में क्या बताया गया है, छात्र शिक्षक अनुपात। प्रश्न नहीं बनेगा अगर धारा पच्चीस में आरटीई एक्ट के क्या बताया गया, छात्र व शिक्षक अनुपात बताया गया है। चलिए धारा छः अब देख लें, घर से विद्यालय की दूरी। कक्षा एक से पाँच तक के बालकों के लिए घर से विद्यालय की दूरी न्यूनतम अधिकतम सॉरी अधिकतम एक किलोमीटर दूरी होनी चाहिए। मतलब एक से पाँच के बालकों के लिए जो छोटे बालक होते हैं, जो कक्षा एक से पाँच के बीच में पढ़ते होंगे, उनके लिए उनके घर से विद्यालय की दूरी न्यू अधिकतम एक किलोमीटर होनी चाहिए। और छः से आठ के लिए अधिकतम तीन किलोमीटर होनी चाहिए। इसको ध्यान रखिएगा, एक से पाँच तक के बालकों के लिए अधिकतम एक किलोमीटर की दूरी हो उनके घर से, उनसे घर से उनके विद्यालय के बीच की दूरी जो है वह न्यून अधिकतम एक किलोमीटर होनी चाहिए। मतलब एक किलोमीटर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, कम हो सकती है, एकदम पास में हो सकती है, यहीं यहीं विद्यालय बन जाएगा तो हो सकती है, लेकिन अधिकतम एक किलोमीटर हो। और छः से आठ के लिए कितनी होनी चाहिए, तीन किलोमीटर होनी चाहिए। अगला बिंदु है कि तीन वर्ष के अंदर प्रत्येक बसावट के पास विद्यालय होना चाहिए। तीन वर्ष के अंदर जो है प्रत्येक बसावट, मतलब अगर नई बस, बस्ती बसती है तो उसके निकट विद्यालय होना चाहिए। अब प्रमुख विशेषताएं देख लेते हैं, इसकी प्रमुख विशेषताएं क्या है। छः से चौदह वर्ष के आयु के वर्ग के हेतु मुफ्त शिक्षा, यह धारा तीन में लिखा गया है। तो छः से चौदह वर्ष आयु वर्ग की मुफ्त शिक्षा किसमें बताया गया, धारा तीन में बताया गया। प्राइवेट ट्यूशन का अंत, मतलब आप अगर सरकारी अध्यापक बन जाएंगे तो अगर आप प्राइवेट ट्यूशन पढ़ाते हुए पकड़े जाएंगे और अगर वह उसका उद्देश्य शिक्षा का प्रसार नहीं होगा, मतलब अगर आप उसका पैसा लेके पढ़ा रहे होंगे तो आप सस्पेंड हो सकते हैं। तो यह धारा अट्ठाईस में लिखा गया है, तो इसको ध्यान रखिएगा। धारा तीन में क्या लिखा गया है, छः से चौदह वर्ष आयु वर्ग के मुफ्त शिक्षा। धारा अट्ठाईस में क्या लिखा गया है, प्राइवेट ट्यूशन का अंत। धारा सत्रह में क्या लिखा है, बहुत इंपॉर्टेंट है। धारा सत्रह जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको आप ध्यान रखिएगा। धारा सत्रह मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या लिखा गया है कि शारीरिक दंड और मानसिक प्रताड़ना का निषेध, मतलब आप किसी भी बच्चे को दंड नहीं दे सकते शारीरिक रूप से और मानसिक रूप से भी नहीं दे सकते। तो यह धारा सत्रह में लिखा गया है, इसको ध्यान रखिएगा। धारा अट्ठाईस में क्या लिखा गया था, प्राइवेट ट्यूशन का। धारा तीन में क्या लिखा गया था, छः से चौदह वर्ष आयु वर्ग को मुफ्त शिक्षा। और धारा सत्रह मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको आप मोस्ट इंपॉर्टेंट कर लीजिएगा, ये दोनों जो दूसरा और तीसरा है। धारा अठारह अट्ठाईस में प्राइवेट ट्यूशन का अंत होगा। धारा सत्रह में क्या है, शारीरिक दंड एवं मानसिक प्रताड़ना आप बच्चे को नहीं दे सकते, किसी भी प्रकार से किसी भी हालत में नहीं दे सकते।
अगला बिंदु इसमें है कि प्रत्येक विद्यालय में एसएमसी अर्थात स्कूल मैनेजमेंट कमेटी बैठेगी। प्रत्येक विद्यालय में स्कूल मैनेजमेंट कमेटी मतलब विद्यालय प्रबंधन समिति बैठेगी और इसमें पचहत्तर परसेंट सदस्य जो होंगे वो माता पिता या अभिभावक होंगे। तो उसमें जो तीन चौथाई उस समिति में होंगे सदस्य, वह माता पिता होंगे या फिर बच्चों के अभिभावक होंगे, और पचास परसेंट उसमें भी महिला होंगी, पचास परसेंट सदस्य महिला भी होंगी। यह धारा इक्कीस में बताया गया, इसको आप ध्यान रखिएगा। इसमें क्या बताया गया है, जो एसएमसी अर्थात स्कूल मैनेजमेंट कमेटी बैठेगी जो विद्यालय प्रबंधन को देखेगी, उसमें पचहत्तर परसेंट सदस्य जो होंगे वह माता पिता होंगे या फिर अभिभावक होंगे बच्चे के, या फिर तीन चौथाई भी पचहत्तर परसेंट को कह सकते हैं, तथा उस पचहत्तर परसेंट में भी पचास परसेंट सदस्य महिलाएं होंगी, इसको ध्यान रखिएगा। अगला बिंदु क्या कह रहा है कि प्रारंभिक शिक्षा पूरी होने से पहले किसी भी छात्र को स्कूल से नहीं निकाला जाएगा। तो प्रारंभिक शिक्षा पूरी होने से पहले आप छात्र को स्कूल से निकाल नहीं सकते हैं किसी भी हाल में। छठा बिंदु क्या कह रहा है, सर्वप्रथम आयु के अनुसार प्रवेश होगा, उसके बाद बराबर लाने हेतु विशेष परीक्षण का प्रावधान किया गया। तो आयु के अनुसार पहले प्रवेश दिया जाएगा। अगर आ, आपकी आयु कक्षा चार में जाने की है तो आपको चार कक्षा चार के अनुसार प्रवेश दिया जाएगा। उसके बाद विशेष प्रशिक्षण द्वारा आपको उस स्तर तक पहुंचाया जाएगा, या फिर अगर आप उस स्तर से अधिक होंगे तो आपको उस स्तर से अगली कक्षा में प्रवेश दिया जाएगा, लेकिन पहले आपकी आयु के अनुसार ही प्रवेश होगा। अगला सात सातवां क्या है कि जन्म प्रमाण पत्र के अभाव में भी प्रवेश को नहीं रोका जाएगा। यह बहुत इंपॉर्टेंट बिंदु है कि जन्म प्रमाण के अभाव में भी शिक्षा में प्रवेश को नहीं रोका जाएगा, मतलब एडमिशन जो है वह जन्म प्रमाण पत्र के बावजूद भी हो सकता है। आठवां बिंदु देखते हैं। आठवां बिंदु क्या कह रहा है, छः से चौदह वर्ष के बालकों को आठवीं तक की निःशुल्क शिक्षा। तो धारा तीन में ही मैंने आपको बताया कि छः से चौदह वर्ष के बालकों को आठवीं तक की निःशुल्क शिक्षा की बात की गई है। धारा पाँच में क्या कहा गया है कि एक विद्यालय से दूसरे विद्यालय में बालक का स्थानांतरण का अधिकार हो, मतलब बालक स्थानांतरण अर्थात अपना ट्रांसफ़र करा सकता है किसी भी विद्यालय में, यह धारा पाँच में कहा गया है। धारा बारह में क्या कहा गया है, निजी विद्यालयों में सभी विद्यालय सहित आर्थिक तौर पर कमजोर व वंचित वर्ग के बच्चों के लिए पच्चीस परसेंट सीटों का आरक्षण। हाँ, तो प्रश्न यही बनेगा तो वंचित वर्गों के लिए पच्चीस परसेंट सीटों का आरक्षण सरकारी विद्यालयों में या फिर निजी विद्यालयों में किस धारा के अंतर्गत किया गया है, तो वह धारा बारह, इसको ध्यान रखिएगा। ग्यारहवां बिंदु क्या है, धारा तेरह में क्या कहा गया है कि विद्यार्थी से किसी भी प्रकार का डोनेशन व कैपिटेशन फीस नहीं ली जाएगी तथा माता पिता को किसी भी प्रकार का हस्ताक्षर नहीं होगा, साक्षात्कार सॉरी। तो इसमें क्या कहा गया है कि शिक्षा जो है वह बच्चों को देनी है तो आप माता पिता का साक्षात्कार नहीं कर सकते, इंटरव्यू नहीं ले सकते, यह धारा तेरह में कहा गया है, इसको आप ध्यान रखिएगा। तथा डोनेशन फीस भी किसी प्रकार की नहीं ली जाएगी। धारा सोलह में क्या कहा गया है कि विद्यार्थी को विद्यालय से निष्कासित वर्ग रोका नहीं जाएगा, मतलब जब तक कि वह प्राथमिक शिक्षा पूरी न कर ले, तो मतलब विद्यार्थी को आप निकाल नहीं सकते, विद्यार्थी को आप निकाल नहीं सकते जब तक कि वह प्राथमिक शिक्षा पूरी न कर ले। धारा सत्ताईस क्या कहती है, शिक्षक को जनगणना आपदा, हाँ ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको आप नोट कर लीजिएगा। धारा धारा सत्ताईस जो है वह बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें कहा क्या गया है, शिक्षक को जनगणना आपदा राहत बचाव कार्य के अलावा किसी और गैर शैक्षणिक कार्य में नहीं लगाया, लगाया जा सकता।
एक इसमें और देखा तीन पार्ट होते हैं, चुनाव भी होता है। तो शिक्षक को जनगणना में आप काम पे लगा सकते हैं, आपदा राहत बचाव कार्य में लगा सकते हैं और चुनाव में लगा सकते हैं। इसके अलावा किसी चौथे काम में आप उनको नहीं लगा सकते, चाहे जितना भी इमरजेंसी भी आ जाए आप उनको नहीं लगा सकते। हाँ, आपदा राहत बचाव में उनको लगा सकते हैं, जनगणना कार्य अगर हो तो लगा सकते हैं और चुनाव का कार्य हो तो लगा सकते हैं, इसको आप ध्यान रखिएगा। उसके अलावा आप गैर शैक्षणिक कार्य नहीं करवा सकते। चौदह चौदहवां बिंदु है कि पाठ्यक्रम में सर्वांगीण विकास पर बल आधारित शिक्षा व मातृभाषा में शिक्षा गतिविधि आधारित शिक्षा पर बल दिया जाएगा। तो धारा उनतीस में क्या किया कहा गया है, मातृभाषा आधारित शिक्षा पर बल दिया जाएगा, इसको ध्यान रखिएगा, और सर्वांगीण विकास पर भी बल दिया जाएगा। धारा अड़तीस में क्या कहा गया है, राज्य सरकार नियम में अपनी व्यवस्था के अनुसार आवश्यक संशोधन कर सकती है। तो यह इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। चलिए अब अगला बिंदु देखते हैं। अगला पॉइंट है शिक्षक की भूमिका व प्रमुख उत्तरदायित्व। शिक्षक की जो है वह प्राथमिक या माध्यमिक शिक्षा में क्या है भूमिका और उत्तरदायित्व क्या है उसके। तो पहला है कि विद्यालय में नियमित समय अनुसार अपनी उपस्थिति दर्ज कराना, मतलब जो समय निर्धारित किया गया हो उस उसके अंदर ही आपको अपनी उपस्थिति दर्ज करानी है। समय सीमा के अनुसार पाठ्यक्रम का संचालन करना है, वह पाठ्यक्रम को पूरा भी करना है। तो समय सीमा के अंदर रह के आपको पाठ्यक्रम का संचालन ठीक ढंग से करना है और पाठ्यक्रम को पूरा भी करना है। प्रत्येक छात्र के सर्वांगीण विकास के लिए उचित मार्गदर्शन प्रदान करना है, तो आपको उचित मार्गदर्शन भी प्रदान करना है बच्चों को। चौथा बिंदु है कि विद्यार्थी के अधिगम संबंधी समस्याओं को दूर करने के लिए अतिरिक्त शिक्षण की व्यवस्था होनी चाहिए। क्या कह रहा है कि विद्यार्थी के अगर कोई समस्या आ रही है पढ़ने लिखने में अधिगम से संबंधित, तो उसको दूर करने के लिए अतिरिक्त शिक्षण की व्यवस्था भी आप कर सकते हैं, उसकी करनी चाहिए आपको। पांचवा बिंदु क्या है कि समय समय पर अपने द्वारा किए गए अध्यापन कार्य की सफलता का भी निरीक्षण करें, मतलब अपना शिक्षक अपना मूल्यांकन भी समय समय पर करता रहे ताकि उसको पता चले कि मेरी नीतियाँ कहाँ गलत आ रही हैं, क्या मैं कितना अच्छा मेरी मेरे शिक्षण जो है वो कितना अच्छा हो रहा है, कितना ख़राब हो रहा है। छठा बिंदु क्या कह रहा है कि अभिभावक के साथ नियमित बैठक व छात्र की प्रगति पर चर्चा करें। अभिभावक के साथ भी आप बैठक करें और आप उसमें बताएं कि आपका छात्र को दिक्कत कहाँ हो रही है, आप अभिभावक आप किस तरह से आप मदद कर सकते हैं, मैं किस तरह से कर सकता हूँ। तो अभिभावक जो कमेटी बैठी थी एसएमसी करके, स्कूल मैनेजमेंट कमेटी, उसके अनुसार आप अभिभावकों से नियमित बैठक करें और छात्र की प्रगति की चर्चा करें। अंतिम बिंदु है कि बच्चों के आने के समय के एक घंटे पूर्व विद्यालय में पहुंचना है आपको और अवकाश के एक घंटे बाद विद्यालय जाना है। तो क्या कह रहा है, बच्चों के स्कूल पहुंचने से एक घंटे पहले आपको विद्यालय में पहुंच जाना है और एक घंटे अवकाश होने के, छुट्टी होने के एक घंटे बाद तक आपको यहीं रहना है। तो ये सात बिंदु जो थे वह क्या थे, शिक्षक की भूमिका व प्रमुख उत्तरदायी Rte act 2009 के अनुसार। चलिए फिर आज का सेशन यहीं तक। एक और इम्पॉर्टेंट बात है कि आज आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही अगर आप किसी भी हमारे सेशन की Pdf प्राप्त करना चाहते हैं तो उसका लिंक जो है हमारे Telegram चैनल का वह डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। आप उस लिंक से ज्वाइन हो जाइए ताकि आपको सारे सेशन की Pdf प्राप्त हो। चलिए चलिए धन्यवाद फिर।